हेलो व्यूअर्स, तो आज एक नई कविता की बात करेंगे हम लोग, Break of the Day in the Trenches. Break of the Day in the Trenches, जिसे Isaac Rosenberg के द्वारा लिखा गया है, Isaac Rosenberg. तो आइए बात करते हैं। Break of Day in the Trenches is a 26 line poem by Isaac Rosenberg. ये 26 लाइन, 26 पंक्ति की एक कविता है। It was written in 1916, इसे 1916 में लिखा गया। In free verse. Free verse या ब्लैंक वर्स के बारे में शायद आपको जानकारी हो, नहीं है तो मैं बताता हूँ। Free verse, uh, is a method in which there is no rhyming. जिस कविता में राइमिंग नहीं होती है, uh, राइमिंग पैटर्न नहीं होता, तो उसे हम लोग फ्री वर्स में लिखा गया कविता कहते हैं। ठीक है, समझ पा रहे हैं। It has no any particular rhyme scheme nor a specific rhyming pattern, rhythmic pattern. देखिए, ना ही ये किसी पैटर्न में लिखा गया है और ना ही इसका कोई राइमिंग, राइमिंग है, तो इस कारण से ये ब्लैंक वर्स या फ्री वर्स में कहा जाता है। The fact that is confined in the poem, जो सच्चाई इस कविता में बताई गई है, is a long thought, एक सोच है। It is a stream, stream में ए छूट गया है। It is a stream of consciousness narrative which takes the reader in the deepest and most desolate parts of the World War First. अब देखिए, <clears throat> चूँकि ये 1916 में लिखा गया, इस समय मॉडर्निज्म पीरियड चल रहा था या फिर मॉडर्निज्म, Modernistic मूवमेंट जो है, आ, जोरों पर था, तो इस कारण से, और Modernistic मूवमेंट की खासियत क्या रही थी कि इसकी जितने भी, आ, कंपोजिशंस थे, जितनी भी रचनाएं थी, सारे Stream of Consciousness, आ, जो थॉट है उसको फॉलो करते थे, और ये काफ़ी ज़्यादा, तो यही कारण है कि इसमें एक थॉट को एक्सप्रेस किया गया है, आ, कविता के द्वारा। और चूँकि वर्ल्ड वार भी उस समय चल रहा था, फर्स्ट वर्ल्ड वार जानते ही 1914 में शुरू हुआ था, तो उससे द्वारा भी काफ़ी ज़्यादा जो क्षति हुआ था, तो कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा डिस्परेट, निराश और हताश जो है कवि हो गए थे। इस कारण से इन्होंने ऐसी कविता को लिखा। The poem begins with the speaker introducing, कविता की जो शुरुआत होती है क-, कवि इंट्रोड्यूस करते हैं the fact, एक सच्चाई, that a new day is dawning, मतलब एक सवेरा जो है एक उग रहा है, अगला दिन आ रहा है, है ना। The sunrise brings no hope to the world, लेकिन इस सूर्योदय में, इस सनराइज में कोई होप नहीं है, दुनिया के लिए कोई होप नहीं है ऑफ नैरेटर। और ये, ये भी फील कर रहे हैं, नैरेटर खुद फील कर रहे हैं। इनफैक्ट सच कहें तो the dark is described as crumbling as if it has no solid structure, और ऐसा लग रहा है कि अंधेरा छा रहा है। The life of people is monotonous, यानी इंसान का जो जीवन है बेकार, नीरस हो चुका है, ड्रेरी, निराशाजनक। सडनली अचानक से क्या होता है, ए रैट कम्स, एक चूहा आता है, and jumps at the hand of the narrator. कवि के हाथ में जो है, जो नैरेट कर रहा है उसके हाथ पर जो है कवि एक चूहा कूद जाता है। हाँ, ही इज़ वेरी सरप्राइज्ड, उसे काफ़ी आश्चर्य होता है, टू सी, देख कर यह बात, सच अ क्वियर, विचित्र क्रिएचर, एक, एक विचित्र प्राणी जो है, एट that particular moment, इस खास पल में एक विचित्र प्राणी जो है उसके हाथ पर आ जाता है। Actually it is an English soldier. अब देखिए यहाँ रेट कौन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एक अंग्रेजी सैनिक को, इन वर्ल्ड वॉर फर्स्ट, प्रथम विश्व युद्ध में एक अंग्रेजी सैनिक को रिप्रेजेंट कर रहा है, उसको एक चूहे से कंपेयर किया गया है सोल्जर को। Who was who was trapped, जिसे फंसा लिया गया था, इन द Trenches. ट्रेंच मतलब खाई होता है, उसे खाई में फंसा लिया गया था। Here the rat is, rat represents the ability. अब देखिए यह चूहा जो है उस क्षमता को भी दिखा रहा है that the soldier does not have, जो कि उस चूहे, उस सैनिक के पास नहीं था। मतलब कह सकते हैं कि देखिए सोल्जर को तो भेजा जाता है कि वो अपना सब कुछ सर्वस्व त्याग करके जो है अपने देश के आन बान शान की सुरक्षा करे, लेकिन उसके पास भी कुछ ना कुछ जो है मजबूरियां होती है, वो ऑर्डर्स को वो फॉलो करता है, खुद के हिसाब से वो नहीं चल सकता है। हियर आगे बढ़ते, it can only travel from one side to another, यानी चूहे की आ, का नेचर क्या होता है कि वो बस इधर से उधर, इधर से उधर करते रहता है। It can visit the Germans. अब देखिए अब सोल्जर की बात करें तो सोल्जर जर्मन्स को विजिट कर सकते हैं, and the English with no fear, और अंग्रेजों के साथ भी घुल मिल के रह सकते हैं बिना किसी डरे। The speaker is deeply jealous, जो है वक्ता जो है काफ़ी ईर्ष्यालु हो रहा है of his ability, of this ability, इस क्षमता से। और कह सकते हैं कि देखिए एक सामान्य नागरिक थोड़ी ना Germans के सैनिक सैनिकों का मुकाबला कर सकता है या फिर उससे मिल सकता है, लेकिन सोल्जर के पास ये क्षमता है। ही स्टेट्स, वो कहते हैं that if the Germans knew that it had touched an English hand, यदि German को इस बात का पता चल जाए कि उसे एक अंग्रेजी हाथ ने छुआ है, it would surely be shot, यानी एक उसके लिए जो है एक, एक स्तब्ध करने वाली बात होगी। इन द फाइनल सेक्शन, आखिरी हिस्से में, द पोएट आस्क्स, कवि पूछते हैं द रैट, चूहे से, if it is able to enhance its senses, यदि वो अपने सेंसेस को इन्हेंस करने में सक्षम हो, it will see that these all are men, तो उस, वह देखेगा कि ये सभी जो हैं क्या हैं, लोग हैं। द पोएम कंक्लूड्स, कविता जो संपन्न खर, खत्म जो होती है, concludes with the narrator returning to his darkest thoughts, फिर वो अपने डार्केस्ट थॉट्स, अपने जो है निराशाजनक विचारों के ऊपर लौट आता है। ही इमेजिन्स, वह सोचता है, that the war is draining all the good in man, यानी इंसान के सारे अच्छाइयों को बर्बाद कर रहा है, ख़त्म कर दे रहा है ये युद्ध जो है। द फाइनल लाइन रिवील्स, और आखिरी पंक्ति से पता चलता है that the speaker is also having some strength but it is hidden, यानी नैरेटर के पास भी क्षमता है लेकिन वह छिपा हुआ है। The speaker begins the poem with announcing that, यानी कविता की जो शुरुआत होती है यह अनाउंस करते हुए, the night is coming to an end, कि रात्रि जो है खत्म होने वाली है। This is not a peaceful और रोमांटिक बिगिनिंग, यह जो है रात्रि तो खत्म हो चुकी है और दिन की जो शुरुआत है एक शांतिमय नहीं है, ना ही रोमांटिक है of the day but full of horrors, डर से भरा हुआ, ऑफ वार, युद्ध के डर से भरा हुआ है। In the first line, line of the poem, कविता के पहले पंक्ति में, even the speaker doesn't know that where is he, कि वह कहाँ है उसे खुद नहीं पता। The second line represents the state of day, और दूसरा लाइन, दूसरा पंक्ति जो है दिन की स्थिति को बताता है। It is clear from the text, यानी पोएम के टेक्स्ट से यह बात स्पष्ट है, the poet is living a monotonous day, वह जो है एक उबाऊ जीवन जी रहा है, उबाऊ दिन जी रहा है, वह उसे कोई इंटरेस्ट नहीं है, रुचि खत्म हो चुकी है, उसको जीने में ही कह सकते हैं जीने का मकसद ही उसका खत्म हो चुका है। फॉर हिम, उसके लिए टाइम इज एवरीथिंग, समय सब कुछ है, which can both create and destroy, जो कि जीवन को खत्म भी कर सकती है, जीवन का निर्माण भी कर सकती है। A rat comes from somewhere, एक चूहा कहीं से आता है, and then the speaker realises, और कवि को एहसास होता है, the world which he is in, कि जिस दुनिया में वह है, here trenches here trenches represents nothing, trenches का यहाँ कुछ खास अर्थ तो है नहीं, but the world war first, तो ट्रेंच का तात्पर्य वर्ल्ड वार फर्स्ट से है। क्योंकि देखिए एक खाई की तरह बताया गया युद्ध को, उसमें सब कोई समाये जा रहा है, सब मरे जा रहा है। सडनली, अचानक से, the tone of the poem changes, कविता का जो टोन है चेंज हो जाता है। He is not feeling that hopelessness now, अब उसकी जो वो बेचैनी थी, वो जो निराशाजनक जो थॉट्स थे उसके, वो अब खत्म हो जाती है। द नेक्स्ट सेक्शन, अगले भाग में, of the poem is a conversation, एक बातचीत है between the speaker and queer rat, उस विचित्र चूहे और स्पीकर के बीच की बातचीत को बताता है अगला जो पंक्ति है। ही कॉल्स इट क्यूरियस, वह उसे काफ़ी ज़्यादा क्यूरियस, अ, बताता है, उत्सुक एंड अनयूजुअल, और एक अस्वाभाविक भी। हियर द रैट रिप्रेजेंट्स, चूहा जो है रिप्रेजेंट करता है the present state of a soldier, एक सैनिक की अवस्था को बताता है ड्यूरिंग द वार, युद्ध के दरमियान।
The speaker has sympathy for it, और उसके लिए काफ़ी ज़्यादा सहानुभूति भी है स्पीकर के मन में भी। ही आल्सो फील्स, वह भी महसूस करता है, एंड विशेष, और इच्छा करता है, to be like that rat, उस चूहे की तरह होना, because it can move freely, क्योंकि वह जो है स्वतंत्र है, from one place to another, एक जगह से दूसरे जगह घूमने के लिए। The situation changes, स्थिति बदल जाती है, इन फर्दर लाइंस, अगली पंक्तियों में, as the poet says that, जैसा कि कवि कहते हैं, it will be shot if it is seen touching the people of another end, यदि वो मर जाएगा, यदि वो दूसरे एंड के, यानी कह सकते हैं दूसरे देश के सैनिकों के साथ मिलेगा या सटेगा उसमें, उसकी तरफ जाएगा तो मारा जाएगा। The poet continues, कवि जो है जारी रखते हैं, टू प्रेज, प्रशंसा करते करना, the rat, चूहे की प्रशंसा करते हुए, फॉर इट्स एबिलिटी, उसके, अ, क्षमता की प्रशंसा करते हुए आगे बढ़ते हैं, अ, ऑफ क्रॉसिंग द बॉर्डर्स, सीमाओं को पार करने की क्षमता की प्रशंसा करते हैं, विथ विदाउट फियर, किस, बिना किसी डर के। The rat is given more importance than humans, और इसमें चूहे की ज़्यादा महत्ता दी गई है इंसानों से भी ज़्यादा। In the concluding lines of the poem, आखिरी के पंक्तियों में, the speaker returns, कवि लौट जाते हैं, टू the darkest night, उसी अंधेरी रात में। इन this way, इस तरह से, the speaker expresses, कवि अपने जो है जाहिर करते हैं, his inner desires, अपने आंतरिक इच्छाओं को। The theme of the poem, कविता का जो थीम है, is very simple, काफ़ी साधारण है, एंड रियलिस्टिक, और वास्तव भी कह सकते हैं, वास्तविकता में भी ऐसा ही है। It is the horrors of war, यह थीम क्या है तो युद्ध का डर, युद्ध का आतंक, which is a danger, जो एक खतरा है, टू the Mankind, मानव जाति के लिए। Hopelessness is also the major subject of the poem, और कविता का जो दूसरा मुख्य जो इसका विषय है वो क्या है, होपलेसनेस, निराशा, बेचैनी। So thank you for watching the video. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope ये कविता आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, ये नोट्स आपके लिए हेल्पफुल हो। If you want the PDF you may ask for that. So thank you once again. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, नए पोएम के साथ, नए नॉवेल के साथ। धन्यवाद।